डाइव होर्स पार्ट वन लिख आन बान सान सब मिट्टी में मिल गए जब दो लर्की की मा हुई तो पती पतनी मेरेज डे पे मित्रों को बुलाया और एक मित्र ने उनकी पतनी को हीरे की हार भेट किया पती देखता रह गया उस मित्र की निगाहें उस मित्र की निगाह पतनी पर कम थी बलकी उनकी पतनी की और ध्यान केंद्रित था कुछ दिन बाद हीरों का हार लेकर पती पतनी में तनाव बरतने लगे पतनी ने एक दिन कह दिया जो आप नहीं कर सकते थे वो आपके मित्र ने कर दिया इसमें मेरा क्या दोस्त था पती से भी नहीं रहा गया और काफी सोच विचार कर अपने किसी सुचिंतक से विचार विमर्ष करके पतनी के बिरुध डाइभोर्स लेटर भेज कर पतनी की सोच को मिट्टी में मिला दिया समप्त